नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम समझने की कोशिश करेंगे यूएसए सैंक्शंस के बारे में। आप लोग अक्सर न्यूज़पेपर में पढ़ते होंगे यूएसए ने किसी कंट्री के ऊपर सैंक्शंस लगा दिया, तो ये सैंक्शंस का मतलब क्या होता है? जब यूएसए किसी कंट्री के ऊपर सैंक्शंस इंपोज करते हैं तो उस कंट्री में क्या इंपैक्ट होता है, ये सब के बारे में हम आज इन डिटेल डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों, आप सबको पता होगा USA is the wealthiest country in the world और यूएसए के पास दुनिया की मोस्ट पावरफुल मिलिट्री भी है। तो यूएसए जैसे कंट्री के साथ अच्छे रिलेशंस मेंटेन करना कोई भी कंट्री चाहेगा। पर देखिए, मिलिट्री की बात नहीं है, पैसों की बात नहीं है। जब यूएसए किसी कंट्री के ऊपर economic and trade sanctions impose करते हैं ना, तो इसका इंपैक्ट जो है ये बहुत बड़ा होता है। वैसे इकोनॉमिक सैंक्शंस का मतलब क्या होता है दोस्तों? They are way for large governments to exert the disapproval over one another. मतलब कोई लार्ज गवर्नमेंट, इस केस में आप यूएसए की एग्जांपल ले लीजिए। यूएसए अगर किसी कंट्री के ऊपर, हो सकता है उनकी पॉलिसीज के ऊपर या फिर उनके कोई इंटरनल इशू के ऊपर, कोई ह्यूमन राइट्स वायलेशन के ऊपर खुश नहीं है, तो यूएसए सीधा-सीधा उनके ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा देते हैं। वैसे देखिए, चाहे तो यूएसए उनके ऊपर अटैक भी कर सकता है, जैसे यूएसए ने ट्रूप्स डिप्लॉय किया था इराक में, अफगानिस्तान में। पर इससे भी खतरनाक है दोस्तों जब यूएसए उनके ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाते हैं, तो जिस कंट्री के ऊपर वो सैंक्शंस इंपोज हो जाता है ना, उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है दूसरे कंट्री के साथ डील करना। तो दोस्तों अब आप ये सोच रहे होंगे सैंक्शंस इंपोज करने का मतलब क्या हो गया, मतलब उस कंट्री को किस तरह वो इंपैक्ट करेगा, उसकी इकोनॉमी में क्या-क्या चेंजेस आएगा। देखिए, एक स्टडी हुआ था 2015 में, उसमें से यह पता चला अगर यूएसए किसी कंट्री के ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस इंपोज करते हैं तो उस कंट्री की जीडीपी ग्रोथ जो है 2% ए ईयर तक डिक्लाइन होता है। और ये जो नेगेटिव इफेक्ट्स है ना इकोनॉमिक सैंक्शंस का, ये कम से कम 10 साल तक रहता है। मतलब कुल मिला के उस कंट्री की जो जीडीपी पर कैपिटा है 25.5% तक डिक्लाइन हो सकता है 10 साल में। और देखिए, जब सैंक्शंस इंपोज करते हैं उस कंट्री की इकोनॉमी पूरी तरह बदल जाएगा। इनके ऊपर इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करते हैं, एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करते हैं। इसका मतलब क्या हो गया? देखिए, वो दूसरी कोई कंट्री से कुछ चीजें इंपोर्ट नहीं कर पाएगा। आजकल ग्लोबलाइजेशन का जमाना है, तो दूसरे कंट्री के साथ ट्रेड नहीं करेंगे तो एक कंट्री सर्वे भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि पूरी जो प्रोडक्ट्स है वो थोड़ी ना एक कंट्री में प्रोड्यूस होता है, दूसरी कंट्री से इंपोर्ट भी करना पड़ता है ना। तो जब सैंक्शंस इंपोज करते हैं दूसरी कंट्री से कोई भी चीजें इंपोर्ट करने नहीं देगा। एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस मतलब वो कंट्री दूसरी कोई कंट्री में अपनी प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट नहीं कर पाएगा, फिर ट्रेडिंग बिटवीन नेशंस बंद हो जाएगा, तो इनकी इकोनॉमी को 100% ही अफेक्ट करेगा, है कि नहीं। ऊपर से दूसरी कोई कंट्री इनकी मार्केट में आके इन्वेस्ट भी नहीं करेगा, तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो भी खत्म हो जाएगा। अब दोस्तों एक एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करते हैं। यूएसए ने जब ईरान के ऊपर सैंक्शंस इंपोज किया था तब क्या-क्या चेंजेस हुआ था।
यूएस गवर्नमेंट का एक डिपार्टमेंट है office of foreign assets control OFAC। यही वो डिपार्टमेंट है जो सैंक्शंस इंपोज करते हैं यूएस गवर्नमेंट की तरफ से। देखिए दो तरह का सैंक्शंस होता है, primary sanction and secondary sanctions. Primary sanction में क्या-क्या होता है, देखिए it will stop Iran buying और एक्वायरिंग यूएस डॉलर्स। यूएस डॉलर्स वो खरीद नहीं सकते। देखिए यूएस डॉलर्स खरीद नहीं सकते मतलब क्या हो गया, इनकी फॉरेन रिजर्व्स पूरा खत्म हो जाएगा। अब फॉरेन रिजर्व्स एक कंट्री का एक बैकबोन है, अगर वो दूसरे कोई कंट्री के साथ ट्रेड करना चाहता है, ठीक है। फिर देखिए trading in gold and other precious metals, trade of metals such as aluminium, steel, graphite, coal, ये सबके ऊपर सैंक्शंस आ गया। फिर सर्टेन सॉफ्टवेयर वो खरीद नहीं सकते for integrating industrial processes and all. फिर ईरानियन रियाल का भी सेल और परचेसेस उन्होंने इनके ऊपर भी सैंक्शंस इंपोज किया। फिर मेंटेनेंस ऑफ सिग्निफिकेंट फंड्स और accounts outside the country using Iranian rial, मतलब कोई अरब कंट्रीज में भी अगर ईरानियन रियाल इस्तेमाल करके कोई फंड्स मेंटेन करना चाहता है उसके ऊपर भी सैंक्शंस आ गया। फिर sanction on Iranian डेप्ट एंड ऑटो इंडस्ट्री, मतलब कुल मिला के ईरान में जितनी भी मेजर सेक्टर्स था उन सबके ऊपर सैंक्शंस इंपोज किया। मतलब कोई भी कंट्री ईरान के साथ इन सब चीजों में किसी भी तरह का डीलिंग नहीं कर सकते, ठीक है। दूसरा आता है दोस्तों सेकेंडरी सैंक्शंस, ये थोड़ा और खतरनाक है। देखिए it limit access to Iran ports and shipping sectors. देखिए दोस्तों ईरान का जितने पोर्ट्स है, शिपिंग सेक्टर्स है, उसके ऊपर सैंक्शंस लगा दिया। मतलब कोई भी कंट्री चाहे तो ईरान की कोई पोर्ट्स यूज नहीं कर सकते, शिपिंग सेक्टर्स यूज नहीं कर सकते, एंड ऊपर से disallowing the buying of petroleum and petrochemical products with a number of Iranian oil companies. देखिए ईरान ऐसा एक कंट्री है, उनकी इकोनॉमी मैक्सिमम डिपेंडेड है ऑयल प्रोडक्ट्स के ऊपर। जब ऑयल प्रोडक्ट्स दूसरे कोई कंट्री को वो बेच नहीं पाएंगे तो इनकी इकोनॉमी के ऊपर कितना बड़ा फर्क होगा आप इमेजिन कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपको इंडिया का एग्जाम्पल बोला था, जब ईरान के ऊपर यूएसए ने सैंक्शंस इंपोज किया था, फिर इंडिया चाइना जैसे कंट्रीज को यूएसए से परमिशन मांगना पड़ा कि हमें ईरान से ऑयल खरीदने दो करके, ठीक है। आप देखिए फिर इनके जो फॉरेन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के ऊपर भी सैंक्शंस लगा दिया, मतलब सेंट्रल बैंक ऑफ ईरान के ऊपर sanctions. Central bank of Iran मतलब जैसे हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, ठीक है, मतलब वो किसी और फॉरेन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के साथ डीलिंग नहीं कर सकते। And sanctions on the provision of certain financial messaging services to Iran central bank, Iran के सेंट्रल बैंक के साथ किसी भी तरह का मैसेजिंग सर्विसेज भी नहीं होगा। तो इस तरह ईरान की एनर्जी सेक्टर हो या फिर ऑटो इंडस्ट्री हो या फिर इंश्योरेंस सेक्टर हो, री इंश्योरेंस सेक्टर हो, सबके ऊपर सैंक्शंस लगा दिया। मतलब पूरी तरह ईरान को यूएसए ने लॉक कर दिया गया था। तो कुल मिला के आप समझ गए ना, यूएसए जब किसी कंट्री के ऊपर सैंक्शंस इंपोज करते हैं उनकी इकोनॉमी में क्या फर्क आ सकता है। तो देखिए अब आप ये भी सोच रहे होंगे हु रिसीव्स यूएस सैंक्शंस। देखिए यूएसए कब किसी कंट्री के ऊपर सैंक्शंस इंपोज करते हैं, देखिए ऐसे ही नहीं करते हैं, जब कोई स्ट्रॉन्ग डिसअप्रूवल होता है। जैसे कि यूएसए की पॉलिसी ये कहता है कि अगर कोई कंट्री टेररिज्म को स्पॉन्सर करता है, अगर उस कंट्री के अंदर ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहा है, तब यूएसए उस कंट्री के ऊपर सैंक्शंस लगाने का चांस है, ठीक है। आप देखिए जून 2021 के हिसाब से कंट्रीज और region subject to US sanctions कौन कौन सा है? बाल्कन्स, बाल्कन्स मतलब उसमें छह कंट्रीज आते हैं, ठीक है, European countries, Serbia, Kosovo, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania and North Macedonia, ठीक है। फिर Belarus, Burma, Burundi, Central African Republic, Cuba, Democratic Republic of Congo, Hong Kong, Iran, Iraq, Lebanon, Libya, Mali, Nicaragua, North Korea, Somalia, Sudan, South Sudan, Syria, Ukraine stroke Russia, Venezuela, Yemen, Zimbabwe. तो इतने कंट्रीज के ऊपर यूएसए ने सैंक्शंस इंपोज किया है एज ऑफ जून 2021। अब दोस्तों कुछ लॉन्ग स्टैंडिंग सैंक्शन नेशंस के बारे में बात करेंगे। मतलब यूएसए ने कुछ कंट्रीज के ऊपर बहुत सालों से सैंक्शंस इंपोज करके बैठा है, वो क्यों है? सबसे पहले क्यूबा के बारे में देखिए। क्यूबा का लोकेशन आपको पता ही होगा, यूएसए के सदर्न साइड में, कैरिबियन सी में एक इंपॉर्टेंट आइलैंड कंट्री है क्यूबा। क्यूबा के ऊपर अमेरिका काफ़ी सालों से सैंक्शंस इंपोज करके बैठा है। थोड़ी सी हिस्ट्री अगर हम देखेंगे तो 1959 से पहले क्यूबा में डिक्टेटरशिप चलता था बाय बैटिस्टा। इस डिक्टेटरशिप के अगेंस्ट यूएसए ने क्यूबा के ऊपर सैंक्शंस इंपोज किया था। 1959 में क्यूबन रेवोल्यूशन होता है लेड बाय फिडेल कास्ट्रो, और फिडेल कास्ट्रो बन जाता है प्राइम मिनिस्टर ऑफ क्यूबा। देखिए पहले तो फिडेल कास्ट्रो गवर्नमेंट को यूएसए थोड़ा बहुत सपोर्ट करता था, पर जैसे पावर में आ गया फिडेल कास्ट्रो गवर्नमेंट यूएसए की बात सुनना बंद कर दिया। वैसे वो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट था, वो किसी की बात इतनी सुनती नहीं है। अब देखिए क्यूबन गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसीज यूएसए को पसंद नहीं आया, इसलिए यूएसए ने फिर से क्यूबन गवर्नमेंट के ऊपर सैंक्शंस इंपोज किया, जो अभी भी चल रहा है, पर थोड़ा बहुत एक्सेप्शंस दिया हुआ है, जैसे कि ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए, रिलेटिव्स को विजिट करने के लिए थोड़ा बहुत एक्सेप्शंस है। वैसे अभी भी क्यूबा के ऊपर यूएसए ने सैंक्शंस इंपोज करके बैठा है। मैंने बस ब्रीफली आपको बताया, ठीक है। अगला है दोस्तों ईरान। आप देखिए दोस्तों ईरान के ऊपर भी अभी भी सैंक्शन है, ये बात आपको पता होगा। थोड़ी सी हिस्ट्री हम इधर भी चेक कर लेते हैं। देखिए 1979 से पहले ईरान का रूलर था मोहम्मद रजा पहलवी, जिनको आप शाह ऑफ ईरान भी बोल सकते हो। पर 1979 में ईरानियन रेवोल्यूशन के बाद शाह ऑफ ईरान को डिपोज किया जाता है। इसके बाद भी कई सारे इवेंट्स होते हैं, जैसे ईरानियन हॉस्टेज क्राइसिस वगैरह, जिसकी वजह से यूएसए सबसे पहले ईरान के ऊपर सैंक्शंस इंपोज करता है। पर यह बात आपको पता होगा, इसके बाद कई सारे रीजंस की वजह से ईरान के ऊपर अभी भी यूएसए ने सैंक्शंस इंपोज करके बैठा है। रीजंस क्या क्या है? एक तो ईरान टेररिज्म को स्पॉन्सर कर रहा है करके, दूसरा है एनरिचमेंट ऑफ यूरेनियम। अब ये यूरेनियम एनरिचमेंट क्या होता है मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ, वेरी ब्रीफली। देखिए नॉर्मली दुनिया में यूरेनियम आपको मिलेगा यू टू थर्टी एट फॉर्म में, 99% ऑफ यूरेनियम यू टू थर्टी एट फॉर्म में आपको मिलेगा, केवल 1% से नीचे आपको मिलेगा यू टू थर्टी फाइव फॉर्म में, जिसमें यू टू थर्टी एट जो है न्यूक्लियर फिसाइल मटेरियल नहीं है, वेरास यू टू थर्टी फाइव जो है न्यूक्लियर फिसाइल मटेरियल है, जिसका फिशन होता है, फिशन से एनर्जी रिलीज होता है, राइट। अब क्या होता है दोस्तों, यूरेनियम से You to thirty eight अलग करके you to thirty five को कलेक्ट करने वाला जो प्रोसेस है ना, इसी को आप यूरेनियम एनरिचमेंट बोल सकते हो। अब देखिए, कोई भी कंट्री यूरेनियम एनरिचमेंट कर सकता है पर एक लेवल तक। 20% से ज्यादा अगर आप यूरेनियम एनरिच कर रहे हो, इसका मतलब यह है आप वो न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए यूज कर रहे हो। वैसे थोड़ा बहुत यूरेनियम आप एनरिच कर सकते हो सिविलियन पर्पसेस के लिए, जैसे कि न्यूक्लियर रिएक्टर्स के लिए, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए। पर अगर आप 20% से ज़्यादा एनरिच कर रहे हो, इसका मतलब यह है आप न्यूक्लियर वेपन्स बना रहे हो। तो ईरान ऐसे कर रहा करके न्यूज़ मिला था यूएसए को, इसलिए यूएसए ने ईरान के ऊपर सैंक्शंस इंपोज किया था। ठीक है, दूसरी बात यह है ईरान टेररिज्म को भी स्पॉन्सर कर रहा है करके यूएसए बोला है। अगला है दोस्तों North Korea. North Korea arguably the most brutally affected country है by US economic sanctions. USA ने नॉर्थ कोरिया के ऊपर भयंकर इकोनॉमिक सैंक्शंस इंपोज करके रखा है। किसी भी कंट्री को नॉर्थ कोरिया के साथ डील करने से अमेरिका मना करते हैं। नॉर्थ कोरिया हमेशा इसके ऊपर कंप्लेन भी किया है। वैसे देखिए दोस्तों, हिस्ट्री चेक करते हैं। 1950s में जब कोरियन वार चल रहा था तब यूएसएसआर एक यूनिफाइड कम्युनिस्ट कोरिया को सपोर्ट करता था। तो यूएसएसआर को काउंटर करने के लिए यूएसए इंटरवीन किया। आपको पता है यूएसए एंड यूएसएसआर के बीच में जो प्रॉब्लम चल रहा था, तो यूएसएसआर जहां भी सपोर्ट करता था ना, उसके अगेंस्ट हमेशा यूएसए आ जाता था। तो तब से नॉर्थ कोरिया एंड यूएसए के बीच में प्रॉब्लम चल रहा है। ठीक है, वैसे North Korea and South Korea continue to technically be at war albeit under a ceasefire since 1953। वैसे North Korea and South Korea के बीच में प्रॉब्लम तो काफी डिकेड्स चला, पर 1953 में इनके बीच में सीज फायर साइन हुआ था। पर इसके बाद भी technically North Korea and South Korea के बीच में वार ही चल रहा था। पर 2018 में with an easing of tensions, South Korean leader Moon Jae-in and North Korean leader Kim Jong-un signed the Panmunjom Declaration. ये ध्यान दीजिएगा, Panmunjom Declaration was between North Korea and South Korea. ठीक है, तो इसे दोनों कंट्रीज आपस में कोऑपरेट करेंगे करके भी बोला था। पर देखिए यूएस ने फिर से नॉर्थ कोरिया के ऊपर सैंक्शंस इंपोज किया था। इसका रीजन ये था दोस्तों, नॉर्थ कोरिया काफी सारे न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट किया, अभी भी कर रहा करके न्यूज आ रहा है। वैसे नॉर्थ कोरिया के अंदर क्या हो रहा है इसके बारे में किसी को आइडिया नहीं है, फिर भी यूएस की जो मिलिट्री इंटेलिजेंस वगैरह है वो कहीं ना कहीं से ये इंफॉर्मेशन निकालते हैं। ठीक है, नॉर्थ कोरिया ने अभी तक कम से कम 7-8 बार न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट कर चुका है। ठीक है, इसलिए यूएसए ने नॉर्थ कोरिया के ऊपर भी trade and financial embargoes impose किया है। ठीक है, यूनाइटेड नेशंस भी नॉर्थ कोरिया के ऊपर सैंक्शंस इंपोज किया है। अगला दोस्तों सीरिया। देखिए सीरिया के ऊपर सैंक्शंस लगाने का कारण यह था बिकॉज सीरिया को America as a sponsor of terrorism देखते हैं। वैसे सीरिया के अंदर क्या हो रहा है इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत आइडिया तो होगा। तो सीरिया के ऊपर भी भयंकर सैंक्शंस लगाया है अमेरिका। वैसे अमेरिका एकदम कड़क मॉनिटर भी करते हैं सीरिया में कौन-कौन चीज़ें इंपोर्ट कराता है, क्या-क्या एक्सपोर्ट होता है। वैसे फिनेंशियल सर्विसेज भी बैन करके रखा हुआ है कोई भी इंडिविजुअल्स को या ऑर्गेनाइजेशंस को जो टेररिज्म से लिंक्ड है। तो मेरा कहने का मतलब है सीरिया के ऊपर जो सैंक्शंस इंपोज किया ना वो बहुत सीरियस सैंक्शंस है। यूएसए कड़क मॉनिटर भी करते हैं सीरिया में क्या-क्या एक्टिविटीज हो रहा है करके।
तो दोस्तों फाइनली अदर इकोनॉमिक सैंक्शंस भी कौन कौन सा है ये भी देख लेते हैं। देखिए ऐसी बात नहीं है कि यूएसए हमेशा एक कंट्री के ऊपर सैंक्शंस इंपोज करता है। यूएसए कभी-कभी कंट्री के अंदर कुछ स्पेसिफिक इंडिविजुअल्स के ऊपर या फिर कोई स्पेसिफिक एजेंसीज के ऊपर या फिर कोई स्पेसिफिक पॉलिटिकल ग्रुप्स के ऊपर भी सैंक्शंस इंपोज करते हैं जो वायलेंस को प्रमोट करते हैं, राइट। आप देखिए फॉर एग्जांपल दिसंबर 2017 से यूएस ने ग्लोबल मैग्निट्स्की एक्ट के हिसाब से परपेट्रेटर्स ऑफ अट्रोसिटीज के ऊपर सैंक्शंस लगाया है बर्मा में, जो आज का म्यांमार है, ठीक है। The most recent include sanctions imposed in 2019 against commander in chief senior general Min Aung Hlaing and his deputy general Soe Win along the two brigadier generals. तो ये इंडिविजुअल्स के ऊपर अमेरिका ने सैंक्शंस इंपोज किया है, पूरा म्यांमार के ऊपर नहीं, ठीक है। तो इस तरह स्पेसिफिक इंडिविजुअल्स या एजेंसीज के ऊपर भी यूएसए सैंक्शंस इंपोज करते हैं। वैसे यूएस ट्रेजरी एक list of specific people and organisations maintain करते हैं जिनके साथ कोई भी यूएस नेशनल या ऑर्गेनाइजेशन बिजनेस नहीं कर सकता। तो दोस्तों फाइनली ये जो इकोनॉमिक सैंक्शंस इंपोज करने वाली पॉलिसी है ना यूएसए का, इसका पॉजिटिव साइड भी है, नेगेटिव साइड भी है। पॉजिटिव साइड ये है दोस्तों कि जितने भी कंट्रीज इस दुनिया में जहां टेररिज्म स्पॉन्सर होते हैं, जहां हर बार ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होते हैं, जहां internal political dispute, civil war चलते हैं, उन्हें कंट्रोल करने के लिए कोई ना कोई एक पावरफुल कंट्री को एक्शन लेना पड़ेगा या फिर इनिशिएटिव लेना पड़ेगा जिससे उनको फर्क पड़े। हो सकता है उनकी इकोनॉमिक सैंक्शन से वो सुधर जाए तो सबके लिए भला होगा, है कि नहीं। मैं बात कर रहा हूं वो कंट्रीज की जो किसी की सुनती नहीं है, जैसे कि नॉर्थ कोरिया हो गया। अब नॉर्थ कोरिया से अगर पंगा लेना है तो वो यूएसए ही कर सकता है, है कि नहीं। तो इस केस में ये पॉजिटिव साइड हो गया। नेगेटिव साइड ये है दोस्तों, आजकल यूएसए ये जो इकोनॉमिक सैंक्शंस है ना, ऐसे वेपन भी यूज करने लग गया। मतलब यूएसए की जो पॉलिसी है अगर कोई उससे फॉलो नहीं कर रहा है तो आपके ऊपर सैंक्शंस लगा दिया जाएगा, है कि नहीं। तो ये गलत है। ऊपर से यूएसए जो है ये जो डिसीजन है यूनिलैटरली लेते हैं, मतलब किसी से कंसल्ट नहीं करते हैं। देखिए आप जब किसी कंट्री के ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा रहे हो, इंपोज कर रहे हो, तो उसका जो इंपैक्ट है दूसरे कंट्रीज में भी होगा, तो इसके बारे में यूएसए सोचते नहीं है, है कि नहीं। तो यह भी गलत है। जब इस तरह का कोई डिसीजन लेते हैं, इकोनॉमिक सैंक्शंस इंपोज करते हैं, तो यूएसए को यह भी सोचना चाहिए इसका इंपैक्ट दूसरे कंट्रीज में क्या होगा। तो एक कंसल्टेशन की जरूरत है, एक कलेक्टिव डिसीजन की जरूरत है, ये नहीं हो रहा है इधर। तो ये हो गया इसका नेगेटिव साइड। तो I hope आपको समझ में आया होगा पूरी टॉपिक यूएस सैंक्शंस के बारे में, जिन कंट्रीज के ऊपर यूएसए ने सैंक्शन इंपोज किया है उसके रीजन के बारे में। तो आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस, कमेंट्स आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा आपको पूरी टॉपिक ठीक से समझ में आया या नहीं। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice.